ग्याननापी परिसर के अंदर के नए वीडियो को लेकर देश भर में अलचल का माहौल है वीडियो सामने आने के बाद वो तस्वीरे सामने आई हैं जो अब तक किसी ने नहीं देखी हैं ये तस्वीरें अब सब के सामने हैं वीडियों में वजू खाने से तैकाने और गुंबद से लेकर पश्मी दिवार की तस्वीरों पर हर पक्ष अपने अपने दावे पेश कर रहा है हिंदू पक्ष शिवलिंग बता रहा है मुस्लिम पक्ष फवारे पर अड़ा हुआ है ये तस्वीरें उस वीडियो की जो अब सब के सामने हैं इसी वीडियो के आधार पर हिंदू पक्ष और मुस्लिम पक्ष अपने अपने दावे कर रहा है हिंदू पक्ष का दावा है कि ये शिवलिंग है मुस्लिम पक्ष इसे फवारा बता रहा है वजू खाने में फवारे का ये हिस्सा लेकिन हिंदू पक्ष की ओर से कहा जा रहा है कि इसमें फवारे का कोई भी अंच दिखाई नहीं रहता है उपर से सिमेंटेड है ये शिवले हमारे साथ इस वक्त इस पूरे गयान भी मामले में वरिश्ट वकील हरी शंकर जैन जी है हरी शंकर जी वीडियो सामने आ गए हैं वीडियो को देखते हैं आप जब पलट पलट के अपने देखा होगा जाए हम आज तक भी लगातार आप देख रहे होंगे पहला इंप्रेशन क्या रहा है देखे कर शाम को बहुत बिजी था पर टीवी पर जितन है मैं इश्वर को धन्यवाद दे रहा हूं कि उन्होंने मुझे इतनी शक्ति दी कि जो कुछ लिखवाया उन्होंने मुझसे सब अक्षर्षा सही है और वो हिंदू मंदिर तोड़कर तथा कतित मस्जिद बनाई गई इसमें कोई डाउट नहीं रह गया है और जो शिव ल इतना सीरियस विशह है कि आगे चल कर वोड को कुछ नो कुछ नहीं इस विशह में देना होगा शिव लिंग जो है उसके ऊपर जो पार्ट मिला है उस पर आप क्या कहेंगे उनका कहना है कि हवारा है इनका कहना है अब देखिए तो अगर हास स्यास्वाद बात कोई कहे है अब फवारा कह दे या जिसका जो मनों कह दे कह दो एक स्पेशल पत्थर हमने बजू में लगा दिया था या काला पत्थर है या इसा है तो बेवज़ा की बात है इस परफ्रेक्ट चोलिंग है और इसमें दिक्कत क्या कहन मूं से देखिए और साइंस्विक जमाना है मूं स किसी बात पिकाहने कोई वैलू नहीं है हर चीज कि जाच होती है सांस्विक जाच होती है बाए डिफलमेंट हो चुगे है इसके कार्मक डेटिंगो सकती है यजा साइस की जाच कआ सकता है इतने घ्रवान लोग हैं सांस्ट और तसको जास का सते क्या चीज है अब ईतो यह परिजाज का विशह है कि कितने नीचे तक गया है वो उसके नीचे क्या है